खुद को क्राइम की दुनिया का बादशाह समझने वाले गैंगस्टर विकास दुबे का आज सुबह एनकाउंटर में खात्मा हो गया। राजनीति में अपनी अच्छी पकड़ रखने वाले विकास दुबे के एनकाउंटर के बाद सियासी बवाल बढ़ता दिखाई दे रहा है। अलग अलग नेता अलग अलग बयान दे रहे हैं। Vikas Dubey Encounter को लेकर कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी ने सियासी बखेड़ा खड़ा कर दिया है। मायावती ने भी इसको लेकर ट्वीट किया और ट्वीट करते हुए कहा कि कानपुर पुलिस हत्याकांड की तथा साथ ही इसके मुख्य आरोपी दुर्दांत विकास दुबे को मध्य प्रदेश से कानपुर लाते समय आज पुलिस की गाड़ी के पलटने पर, उसके भागने पर यूपी पुलिस द्वारा उसे मार्ग गिराया। आदि के समस्त मामले की माननीय सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। मायावती ने यही नहीं रुकी, उन्होंने दूसरा ट्वीट भी किया और दूसरे ट्वीट में उन्होंने लिखा कि ये उच्च स्तरीय जांच इसलिए भी ज़रूरी है ताकि कानपुर नरसंहार में शहीद हुए आठ पुलिसकर्मियों के परिवार को सही इंसाफ मिल सके। साथ ही पुलिस व आपराधिक राजनीतिक तत्वों के गठजोड़ की भी सही शिनाख्त करके उन्हें भी सख्त सजा दिलाई जाए। ऐसे कदमों से ही यूपी अपराध मुक्त हो सकता है। ये सियासी बवाल सिर्फ मायावती तक ही सीमित नहीं रहा। इसको लेकर कांग्रेस के कद्दावर नेता दिग्विजय सिंह ने भी ट्वीट किया। अपने ट्वीट में दिग्विजय सिंह ने कहा कि ये पता लगाना आवश्यक है कि विकास दुबे ने मध्य प्रदेश के उज्जैन मंदिर से सरेंडर क्यों किया। मध्य प्रदेश के कौन से प्रभावशाली व्यक्ति के भरोसे वो यहाँ उत्तर प्रदेश पुलिस के एनकाउंटर से बचने आया था। मायावती की तरह दिग्विजय ने भी दूसरा ट्वीट किया और लिखा कि जिसका शक था वो हो गया। विकास दुबे का किन किन राजनीतिक लोगों से पुलिस व अन्य शासकीय अधिकारियों से संपर्क था, अब उजागर हो पाएगा। पिछले तीन चार दिनों में विकास दुबे के दो अन्य साथियों का भी एनकाउंटर हुआ है, लेकिन तीनों एनकाउंटर का पैटर्न एक समान क्यों है? कांग्रेस नेता पीसी शर्मा ने भी एनकाउंटर पर कहा कि लोगों के नाम उजागर न हो, उनकी सच्चाई सामने न आए, इसलिए एनकाउंटर किया गया है। पीसी शर्मा ने आगे ये भी कहा कि विकास दुबे को उज्जैन कोर्ट में पेश क्यों नहीं किया गया, सीधा यूपी पुलिस को सुपुर्द क्यों किया गया। साथ ही उन्होंने मध्य प्रदेश के नेताओं पर आरोप लगाते हुए कहा कि विकास दुबे मध्य प्रदेश के उज्जैन तक कैसे पहुंचा, उसकी जांच होनी चाहिए। पीसी शर्मा ने यह भी कहा कि सरेंडर करने वाला व्यक्ति पुलिस पर गोली क्यों चलाएगा। उन्होंने इस मामले को संदिग्ध बताया। बहरहाल विकास दुबे एनकाउंटर पर कितने भी सियासी दांवपेच आजमा लिए जाएं, लेकिन अब अपने गुनाहों का घड़ा भर जाने के बाद विकास दुबे इस दुनिया से चल बसा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.